Hey guys, so welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं लेके आई हूँ एक ऐसा होम रेमेडी जो आपके स्किन में बहुत ज़्यादा ग्लोइंग देगा, शाइनिंग बनाएगा, डल है, टायरिंग स्किन है, इन सबको रिमूव करके आपका स्किन बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस होगा। और जैसे कि एक्सपोजर टू सन की वजह से हमारा स्किन काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाता है, टैन हो जाता है, इन सबको रिमूव करके आपका स्किन बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस हो जाएगा। And one thing I would like to say that जो भी आपका स्किन टोन है ना, डार्क स्किन टोन है, लाइट स्किन टोन है, फेयर है आप, कोई बात नहीं, love is very much important for yourself. अपने को प्यार कीजिए friends, and your self confidence makes you more beautiful, यही कहना चाहूंगी। But definitely skin care routine अगर आप फॉलो करते हैं तो स्किन आपका बहुत ज्यादा हेल्दियर हो जाता है, तो हमें अपने ऊपर भी ध्यान देना चाहिए। तो आज सिंपल सी होम रेमेडी, इसको फॉलो कीजिए वंस इन अ Week, आप देखेंगे आपका स्किन बहुत ज्यादा ग्लो अप करेगा। So let's begin.
तो फर्स्ट स्टेप होने वाला है, आपको यूज़ करना है रॉ मिल्क, जो कि कच्चा दूध होता है। इसमें होता है एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होता है, जो रिलीव करता है वेरियस स्किन प्रॉब्लम को, लाइक एक्नी, सनबर्न, इरिटेशन होता है ना, आपको ये क्योर करता है। सिंपल आपको क्या करना है, कॉटन से लेके अपने क्लीन फेस पे तीन से चार मिनट अच्छे से क्लीन अप करना है अपने फेस को। ये आपके जेंटल क्लीन करेगा और साथ में ये ब्लीचिंग इफेक्ट भी देता है फ्रेंड्स। तो आप इस प्रोसेस को डेली भी फॉलो करेंगे तो ये आपको Younger looking skin देगा। इस प्रोसेस को डेली आप फॉलो कर सकते हो। और अच्छे से मैंने इसे लगा लिया है और इसको फिर ड्राई होने देते हैं। नेक पे लगाइए, अगर आपका नेक भी बहुत ज़्यादा डार्क है तो इसको जस्ट सिंपली आपको लगाना है कॉटन से हल्का हल्का मसाज करते हुए, और ये आपके स्किन को बिल्कुल क्लियर कर देगा। अब मैं इसको छोड़ देती हूँ, हल्का सा सूखने के बाद मैं इसको पोंछ लूँगी वेट टॉवल से। तो ये कच्चा दूध को आपको अप्लाई करना है अंडर आई हिस्से में भी, और इसको फ्यू मिनट्स आप छोड़ देते हैं। इसके बाद सिंपल मैंने वेट टॉवल से पोंछ लिया है। अब हम करने वाले हैं सेकंड स्टेप, जो कि बहुत ज़्यादा इजी है फ्यू इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो इसके लिए हमें लगेगा ये मसाज क्रीम बनने वाला है, जो आपके स्किन को बहुत ज़्यादा लाइटन करेगा, स्मूथ करेगा, मॉइस्चराइज़ करेगा, एक्सफोलिएट करेगा। तो इसके लिए मैंने लिया है चावल का आटा। आप चावल को सिंपल मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं या आपको मिल जाएगा मार्केट में चावल का आटा। वन टेबलस्पून के करीब मैंने लिया है चावल का आटा और वन फोर्थ टी स्पून के करीब इसमें डाला है शहद यानी हनी। और इसमें ज़रूरत के हिसाब से हम ऐड करेंगे दही। तो दही उसी हिसाब से ऐड करेंगे जिससे कि अच्छा सा स्मूथ सा बिल्कुल क्रीम कंसिस्टेंसी का ये बन जाएगा। तो इस तरह से मैं मिक्स कर ली हूँ। करीब दो टीस्पून के करीब मुझे लगा है इसमें दही। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, बिल्कुल स्मूथ सी कंसिस्टेंसी हो जानी चाहिए। और इस तरह से आपको फेस पे लगाना है, आइज़ के हिस्से को छोड़ के आपको पूरे ऑल ओवर द स्किन में लगाना है फेस के।
क्योंकि आइस का हिस्सा जो होता है ना काफ़ी ज़्यादा डेलिकेट होता है, तो उसको वहाँ पर नहीं लगाना है। सिंपल आपको लगाते हुए इस तरह से हल्के हाथों से कम से कम फाइव मिनट्स मसाज करना है। आप चाहे तो इसको नेक पे भी लगा सकते हो। तो हल्के हाथों से मैंने फोर टू फाइव मिनट्स कम से कम इसको मसाज करना है, बिल्कुल जेंटली। ये आपके स्किन को एक्सफोलिएट करेगा और राइस फ्लावर स्किन को बहुत ही अच्छे से एक्सफोलिएट करने के साथ साथ स्किन में ग्लो अप देता है, डेड स्किन को रिमूव करता है, साथ में स्किन को बनाता है वाइब्रेंट। तो अगर आपका नेक भी ज़्यादा डार्कन है तो वहाँ भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, हैंड्स एरिया में भी आप इसको फॉलो अप कर सकते हैं। और इसके बाद इसको मैंने सिंपल वेट टॉवल से रिमूव कर लिया है फ्यू मिनट्स लगाने के बाद, और स्किन काफ़ी हद तक स्मूथ हो जाता है फ्रेंड्स। इस स्टेप को फॉलो करने के बाद हम करने वाले हैं नेक्स्ट स्टेप, जो कि लास्ट स्टेप होने वाला है, थर्ड स्टेप ये होने वाला है। तो ये लास्ट स्टेप होने वाला है Facepack का, और इसके लिए मैंने लिया है वन टीस्पून के करीब करीब इसमें राइस फ्लावर यानी चावल का आटा, और इसमें वन टीस्पून के करीब मैंने लिया है ये मुल्तानी मिट्टी। जैसे कि अभी समर है, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होता है, ऑयली सा स्किन होता है, तो ये रिमूव करता है स्किन का कॉम्प्लेक्शन, ये ग्लो अप देता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैं इसमें डालने वाली हूँ अब थोड़ा सा दही। तो दही इसमें ज़रूरत के हिसाब से मैं ऐड करने वाली हूँ और अच्छा सा स्मूथ सा एक पेस्ट तैयार कर लेना है, स्मूथ सा Facepack. ये आपके स्किन को ग्लो अप देगा। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये राइस फ्लावर इसमें जो हमने ऐड किया ना, ये आपके कॉम्प्लेक्शन को ग्लो अप देगा, डिमिनिशियस ऑयलीनेस होता है उसे रिमूव करता है, रिड्यूस करता है, एक्नी से फाइट करता है, प्रोडक्शन ऑफ सीमन को रेगुलेट करता है, प्यूरीफाई स्किन करता है, साथ में सूथ्स करता है, रिपेयर द स्किन, एक्सफोलिएट करेगा, जो ब्लॉक पोर्स होता है ना, फेशियल पोर्स, उसको भी क्लीन अप करता है, नरिश करेगा, मॉइस्चराइज करेगा। और इसमें मैंने यूज़ किया है जो मुल्तानी मिट्टी, ये रिड्यूस करेगा ऑयलीनेस को, अनक्लॉग करता है स्किन पोर्स को, प्रिवेंट करता है एक्नी, पिंपल्स। जैसे कि समर में बहुत ज़्यादा ऑयलीनेस होने के कारण भी पिंपल्स वगैरह हो जाते हैं, तो इसको फॉलो अप कीजिएगा। ऑल ओवर द फेस मैंने अप्लाई किया है, अंडर आई एरिया को छोड़ के फ्रेंड्स। और आप इसको बॉडी में भी यूज़ कर सकते हैं। बाकी का मैंने अच्छे से इसको स्क्रबिंग किया था अपने हैंड्स को। और इसके बाद इसको रखना है ओनली फॉर ट्वेंटी मिनट्स। और मैं वेट टॉवल से इसको पोंछ रही हूँ आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स के बाद, और सिंपल मैं इसको वॉश कर लूँगी। तो ये थ्री बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल स्टेप्स है, फॉलो कीजिएगा। इस समर में काफ़ी ज़्यादा टैनिंग और बहुत ज़्यादा चेहरा बिल्कुल मुरझा सा जाता है, बिल्कुल शाइन नहीं रहता है, तो आप इसको फॉलो अप कर सकते हैं and you can see the difference. तो मैंने अच्छे से वेट टॉवल से पोंछ लिया है और फेस को मैंने फाइनली वॉश कर लिया था प्लेन वाटर से। और इसके बाद आपको सिंपल अप्लाई करना है कोई भी मॉइस्चराइज़र जो आपको पसंद है वो अप्लाई कर सकते हो। मैंने अप्लाई किया है इसमें पिलग्रिम का मॉइस्चराइज़र।
तो मैं यूज़ कर रही हूँ tea tree moisturiser, non sticky है, बिल्कुल नॉन ऑयली है, बहुत ही अच्छा समर के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। ये है पिलग्रिम का, तो इसे मैंने फॉलो अप किया है and you can see the difference. तो हफ्ते में एक बार इसको अप्लाई कीजिएगा ये रेमेडी को, और आप देख सकते हो आपका स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लो अप करेगा, बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। And I hope you like this video. मिलते हैं कोई अनदर वीडियो के साथ। Stay blessed and happy, bye bye.